Hello friends, this is avinashdadwal. दोस्तों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं meg4 का बहुत ही इम्पोर्टेंट शॉर्ट नोट्स में आने वाला क्वेश्चन जो है cardinalvowels. फ्रेंड्स, इसकी डेफिनेशंस को हम पढ़ेंगे, समझेंगे, फिर डैनियल जोन्स जिन्होंने ये रेफरेंस वॉवल्स दिए थे उनके बारे में जानेंगे थोड़ा सा, और with the diagram we will try to understand the concept of the cardinalvowels. Definition is, cardinalvowels are a set of reference vowels used by phoneticians in describing the sounds of languages. Friends, यहाँ पे जो हाईलाइट किया है मैंने reference vowel and sound of languages, इसको ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे देखिए, साउंड्स ऑफ लैंग्वेजेस, यहाँ पे पर्टिकुलर किसी लैंग्वेज की बात नहीं कर रहे हैं। Point one and point two is reference vowel, कि ये एक रेफरेंस वॉवल्स हैं, they do not exist in any language, but इनकी रेफरेंस से हम वी कैन मेजर और अंडरस्टैंड वॉवल्स ऑफ लैंग्वेजेस। इसको हम आगे और थोड़ा जानते हैं इन कंसेप्ट्स के साथ। हम इन्हें इमेजिनरी भी कह सकते हैं, आर्बिट्रेरी भी कह सकते हैं और आइडल वॉवल्स भी कहते हैं। अब ये इमेजिनरी, आर्बिट्रेरी, आइडल का क्या मतलब? इमेजिनरी हम जैसे देखते हैं कि हम मेज़र करते हैं ग्लोब, हमारा ग्लोब फॉर एग्जांपल ग्लोब ले लीजिए, ग्लोब में लॉन्गिट्यूड, लैटिट्यूड, अब वो इमेजिनरी लाइन्स ही हैं ऑलमोस्ट, वो पर्टिकुलर बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही नहीं है ना। तो वैसे ही cardinalvowels एक रेफरेंस हैं, ठीक है, रेफरेंस वॉवल्स हैं। और arbitrary means based on an individual judgement, और ये जजमेंट किसकी थी? डैनियल जोन्स की। एंड आइडल वॉवल्स क्यों कहते हैं? आइडल मीन्स हम बात करते हैं कि he is an idle student, idle man. अब आइडल मैन क्या होता है? जिसके अंदर हंड्रेड परसेंट क्वालिटीज़ हों। अब हंड्रेड परसेंट तो पॉसिबल नहीं है, सो मान लो sixty percent, seventy percent, eighty percent, तो इसी तरह से ये एक रेफरेंस वॉवल हैं, बड़े ही कैलकुलेट करके डैनियल जोन्स ने बनाए हैं कि इनके द्वारा इनकी रेफरेंस लेके हम बड़ी ही आसानी से वी कैन मेज़र और अंडरस्टैंड वॉवल्स ऑफ लैंग्वेजेस। और ये मेज़र और अंडरस्टैंड कैसे करेंगे? फ्रॉम द टंग पोजिशंस। और टंग पोजिशंस क्या हो सकती हैं? Forward, back, up, relative to our mouth roof. ये भी कह सकते हैं कि cardinalvowels are not the vowels of a particular language but a measuring system according to tongue positions. ठीक है friends, so there are zero eight number of cardinalvowels. Remember, they do not exist in any language, but these are the set of reference vowels. Classification depends upon, मैंने आपको बताया टंग पोजीशंस। टंग की पोजीशन क्या हो सकती है? फॉरवर्ड, बैक, हाईएस्ट पॉइंट जो हमारा माउथ है, ये हम आगे डायग्राम में समझेंगे। और लिप्स पोजीशन, जब हम कुछ ओ बोलते हैं, जैसे ओ, ई, तो हमारा लिप्स की क्या पोजीशन होती है, राउंड होते हैं, अनराउंड होते हैं। These things we will understand in the next slide with diagram. चलो अभी हम जानेंगे डैनियल जोन्स के बारे में थोड़ा सा। डैनियल जोन्स, चलो हम इनको याद रखने के लिए डीजे बोलते हैं, ठीक है। ये जो डीजे जी थे ये हमारे एचओडी थे, head of department of phonetics at the university London, university college London. वो क्या कहते थे कि the value of cardinalvowels can not be learn from written descriptions. कि जो cardinalvowels की हम कहते हैं ना ई ओ, आगे हम पढ़ेंगे, तो ये जो चीज़ है ये हम लिखित में नहीं समझ सकते हैं, इसे समझाने वाला कोई ट्रेंड फोनेटिशियंस होगा, इसकी ओरल साउंड्स को हम तभी समझ सकते हैं। हम लिख लेंगे, हम ओ तो देख लेंगे ये ओ लिखा, लेकिन उसकी साउंड कैसे होगी हमें नहीं पता। हम लिखा होगा आई, लेकिन उसकी साउंड कैसे होगी ई। तो ये सब चीज़ें जो हैं ये प्रॉपर ट्रेंड ओरल इंस्ट्रक्टर ही समझा सकता है, उनका ये कहना था। और जो डीजे जी थे इन्होंने ही सिस्टमाइज किया था high to low and front to back system in the early twenty century. इसको हम high to low front to back हम नेक्स्ट स्लाइड में समझेंगे। Friends, this classification of vowel sounds in cardinal organization is based upon two possible tongue positions. वो हैं front to back and high to low. अभी आप इमेजिन कर सकते हैं कि टंग की फ्रंट पोजीशन क्या है, बैक पोजीशन क्या है, है ना। डायग्राम में भी देख लीजिए, आगे चार्ट में मैं बड़ा करके भी दिखा दूंगा डायग्राम। तो front to back signifies to the position of tongue that ranges from the farthest forward at the teeth, मतलब मैक्सिमम हमारी टंग का जो टिप है आगे टीथ तक जब जाता है, to the farthest backward at the throat in vowel formation. जब हम कोई वर्ड बोलते हैं तो मैक्सिमम हमारी टंग आगे कितनी जाती है और पीछे कितनी जाती है। अब हम कोई वर्ड बोलते हुए जीभ बाहर तो नहीं निकाल देते ना, तो मैक्सिमम टंग, इसका मतलब ये नहीं कि हम बाहर निकाल के चेक करें टंग, ओनली जब हम वॉवल प्रोनाउंस करते हैं। और high to low signify the position of the tongue at that range from closest to the palatals of the mouth. Palate क्या है, तलुआ भी बोलते हैं इसको, जो ये डायग्राम में देखिए जो डॉट डॉट लगाए हैं ये पैलेट। तो हाई कितनी रेज होती है और मैक्सिमम लो मतलब अपने बेस तक टंग कितने लेवल तक आती है जब हम प्रोनाउंस करते हैं। ये देखिए डायग्राम, पैलेट देख लीजिए और टंग को देख लीजिए, front back root of the tongue, high के अपोजिट है लो। सो ये है एक हमारे माउथ का थोड़ा सा डायग्राम मैंने बनाया है, इतना अच्छा नहीं है लेकिन समझ सकते हैं देख के। तो फ्रेंड्स ये थी पोजीशंस ऑफ द टंग जिसके बेस पे हम रेफर करते हैं। स्केल को देखते हैं, scale of reference. Scale of reference मैंने पहले बताया था कि cardinalvowel क्या है, ये जो हैं जो इमेजिनरी हैं, आर्बिट्रेरी हैं, स्केल ऑफ रेफरेंस है, रेफरेंस वावल है। इसी तरह से देखिए इनमें चार्ट को देखिए, ये स्केल ऑफ रेफरेंस को आप ध्यान से देखिए।
इसमें हमें टंग पोजीशंस हैं बेसिकली ये front, back, centre, close, half close, half open, open. Friends, और जब भी हम वॉवल्स की काउंटिंग स्टार्ट करेंगे तो हमेशा फ्रंट के पास से करेंगे, याद रखना। 1 2 3 4 5 6 7 8। आपने देखा होगा यहाँ 5 6 7 8 को मैंने राउंड किया हुआ है। ये राउंड इसलिए किया है क्योंकि जब इन वॉवल्स को प्रोनाउंस करते हैं तो हमारे लिप्स जो हैं वो राउंड शेप में हो जाते हैं, और जो 1 2 3 4 हैं ये अनराउंडेड वॉवल्स हैं। फ्रेंड्स, मैं इनको प्रोनाउंस करने की कोशिश करता हूँ, एग्जैक्ट तो नहीं होगा बट फिर भी करता हूँ। जो कार्डिनल वॉवल 1 है उसकी प्रोनाउंसिएशन ऐसे है, 1 E 2 A 3 A 4 A 5 अ 6, थोड़ा और राउंड होता जाएगा ये आगे आगे, अ 7 ओ 8 ऊ। Friends, we have three articulatory definitions of cardinalvowels E, A and U. ये A लिखा है लेकिन इसको अ बोलना है। The others are auditory equidistant between these three corner vowels at 4 degree of height. ये हमारी फर्स्ट डेफिनेशन ई की। देखिए आप पहले एग्जाम्पल समझिए, फीट, इसमें ई की जो, अ, प्रोनाउंसिएशन आ रही है वो देखिए ई करके आ रही है ना, तो इसको लिखेंगे आई, लेकिन इसकी प्रोनाउंसिएशन होगी ई। तो इसकी डेफिनेशन क्या है, produced with the tongue as far forward, chart में देखिए एकदम आगे की तरफ, and as high in the mouth as is possible with spread lips. जब हम ई बोलेंगे तो हमारे लिप्स स्प्रेड होते हैं, गोल नहीं होते, इसलिए ये एक अनराउंडेड है और अनराउंडेड वॉवल है with spread lips. Example feet, ठीक है। अभी नेक्स्ट डेफिनेशन देखिए सेम है, ऊ। ऊ जब हम विसल ब्लो करते हैं या कैंडल को ब्लो करते हैं उसी समय जैसे हमारी लिप की पोजीशन होती है वो राउंडेड हो जाती है, तो ये क्या है, एक राउंडेड वॉवल, कार्डिनल वॉवल है, जो कैसे प्रोड्यूस होता है, जब हमारी tongue as far back and as high in the mouth is possible with pursed lips. तो ये डेफिनेशन ऐसे क्लियर हो गई। ये रही थर्ड और last definition of cardinal vowel uh. We will define it as produced, what cardinal vowel a is produced with the tongue as low and as far back in the mouth as possible. Chart को देखिए, आराम से लिखिए, देखिए नीचे की तरफ है, पीछे की तरफ है और अनराउंडेड है। सो ईजीली आप इस चार्ट को अगर याद कर लेंगे तो आप कार्डिनल वॉवल्स के टॉपिक पे अच्छे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छे मार्क्स स्कोर कर लेंगे। I hope you have like this video. Please like, share and subscribe दोस्तों। Thank you very much.